हेलो एवरिवन आज हम मनेंगे कांदे बजे विदाउट सोडा और पाणी सामगरी हमें चाहिए चार बड़े प्यास अजवाईन हरी धनिया लाल मिर्च हल्दी जीरा नमक तेल और पेशन सबसे पहले हम प्यास के लंबे और पतले स्लाइस करके लेंगे प्यास को ऐसे करके अलग कर लेंगे थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें लगभग एक टीस्पून तक हमें नमक डालना है जिससे कि इसे पानी छुटना शुरू हो जाएगा इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने दबाल ये धीरे धीरे पानी छोड़ने लगेगा इसे एक्स्ट्र से अलग पानी डलने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि इसमें ही अपना आटा बेसन का आटा अच्छे से मिक्स हो जाता है तक्रिबन 5-7 मिनिट तक इसे अच्छे से रखना है देखिए पाच मिनिट के बाल इसे पानी छोड़ना शुरू हो गया है देखिए हाथ को भी लग गया है हरे धनिया डाल लेंगे अजवाइन डाल लेंगे एक चोटала चमच हलदी डालेंगे और दो चोटी चमच मिर्च पाओडरा एलेंगे थोड़ी से जीड कर लेंगे ए बेसन अटा हमें मिक्स करना है एक बारे मिन ही डालना है थोड़ा डॉरा डाल की मिक्स कर लेना है कड़ाई गरम करने के लिए रख देंगे तेल डालकर गरम कर लेंगे तेल अच्छे से गरम होने के बार हम इसमें अपना मिश्टर मिश्रन डाल लिए ब्राउन कलर तक हमें इसे हिलाना है हो गए है कांदे भजे खाने के लिए तयार वीडियो देखने के लिए ठेंक्यू